मैं मिल के लिए मना नहीं करता हूँ मैं मिल के पोर्षन से मुझे नफरत है जिस तरीके से आप बच्चे को केवल और केवल दूद ही देते रहे Welcome Parents दोस्तों, Parents के एक बहुत बड़ी चिंता होती है कि क्या हमारे बच्चे का वेट, वजन सही है क्या क्या उसका वजन सहीर अफ्तार से बढ़ रहा है कहीं उसका वजन कम तो नहीं हो रहा है तो यह एक बहुत बड़ी टैंशन पेरेंट्स को रहती है यूजवल इसके बारे में वो पूछते ही हैं यह सवाल तो देखिए मैं आपको बता हूँ वजन के पीछे बहुत से कारण होते हैं जब आप अपने डॉक्टर के पास जाते हैं तो वह एक बेबी ग्रोफ चार्ट जो है उसका कैसे बढ़ रहा है यह सिक्वेंस में देखा जाता है और ज्यादातर केसे में आप पेरेंट्स जो है उसकी टैंशन ज्यादा लेते हैं बच्चे का वजन ठीकी तरीके से बढ़ रहा होते हैं इसके पीछे कारण हो सकते हैं अगर डाइट इसके पीछे कारण है तो आज के इस वीडियो में मैं पांच ऐसे फूड आपके साथ में शेयर करूंगा जो आप अपने बच्चे को देंगे तो उसके वजन बढ़ाने में यह मददगार होगे मैं फिर से इसपस्ट कर देता हूं एक बार अपने डॉक्टर की राय जरूर लीजिए ग्रोष चार्ट का उप्योग जरूर कीजि बच्चे को खाना खिला रहे हैं तो वहां पर हमारे पास State बड़े खाने उते हैं इनको हम बोलते हैं मैक्रो नूट्रियंट यह मैक्रोणी नूट्रियंट है आपके पासमें कार्बोहाइड हैड्रेट प्रोटीन और फैट्स यह तीन बड़ी चिजिए होती जो हम भी खा और बच्चे को भी खेला है कि और क्योंगे यौण की शोते बच्चे उनका छोटा पेट तो हमारे को करना क्या है कि जो ऐसा खाना उनकी डाइट के अंधर देना है जो करम मात्रा में कैलोरी स्फिला ले आप मेरी बात समझगे औंगे कि बच्चे कोम खाएं में 4 calories, protein के 1 gram में 4 calories, लेकिन fats के 1 gram के अंदर 9 calories, अब आप अंतर देख सकते हैं, कि ज्यादा calories किसी आ रही है, same मात्रा में fats के अंदर calories ज्यादा रही है, तो ऐसा हमारे को करना चाहिए कि बच्चे का जो food है, उसमें थोड़ा सा अच्छे fats, ज्याद रखिएगा, अच्छे fats ज के अंदर सब से उपर आते हैं, number one oil, कौन सा oil है, ये मेरे पास olive oil है, अब इसको देना कैसे है, अगें इसके अंदर जो है, एक ग्राम के अंदर 9 calories है, अब हमारे को इसको देना कैसे है, आप जो भी बच्चे की serving कर रहे है, बच्चे का जो आपने उसका कोई purees बनाई है, उ उसके अंदर इसकी एक चम्मच डाल दीजिए, याद रखिए मैं बात कर रहा हूँ, छै मेहने से उपर के बच्चे की, छै मेहने से नीचे के बच्चे के लिए मैं बात नहीं कर रहा हूँ, तो आप उसके अंदर आपने जो भी उसके प्यूरी बनाई है, जो उसके लिए delicious आपने उसका एक nutritious food दिया है, उसमें एक चम्मच लें और इसके उपर छिड़क दीजिए, गरम करने से इनके नुकसान बढ़ जाते है, तो ऐसे मैं यह है olive oil, लेकिन मेरा जो फेवरेट है वो रहता है flax oil, मैं आप से बहुत बात करता हूँ, मेरे multiple videos के अंदर मैंने आपके weight gain में फाइदे मंद ही है, इसके लवाद दो जगे पे और फाइदा देगा बच्चे को, एक उसके brain के विकास के अंदर और दूसरा क्योंकि flax oil के अंदर fibers भी बहुत अच्छे, तो वो उसकी आंतों के लिए भी बहुत अच्छा रहेगा, तो आप याद रखिए, oil दे रह प्रम नहीं करना है, याद रखिए, चलिए, यह हुआ food number one, अब हम लेते है food number two, यह जो है, यह हमारे पास आता है, nut butters, मेरे पास यह peanut butter, इसके लावा आप बादाम का जो है, almond butter भी ले सकते हैं, काजू का जो butter भी ले सकते हैं, peanut butter जो है, बहुत-बहुत nutritious होते हैं, भगवा इसके अंदर भी बहुत अच्छे fats हैं, और fats होने की वज़े से इसमें भी calories जो है, वो ज्यादा है, यहाँ पर ध्यान क्या रखना है, दो बातों का विशेज ध्यान रखना है, एक तो nut butter जो है, इससे choking हो सकती है, तो इसको अच्छे से आप ग्राइंड करें, अच्छे से और फिर छोटे बच्चे को खिलाएं, और दूसरा क्योंकि यह nuts है, एलर्जी का कारण है, तो इनको जब आप दे रहे हैं, तो देते समय बहुत ध्यान रखेगा, आपने शुरुआत में जैसे यह है, पीनट बटर है, इसको थोड़ा सा लिया, इसको पानी में मिलाया, डा आपने जो भी 48 अवर्स का है, या शुरुआत में दो गंटे लिया है, तो अगर ऐसे में बच्चे को कोई छीक आरी है, बच्चे को कोई रहे हैं, तो फिर हमें उसको नहीं देना है, फिर हमें उसको रोक लेना है, कुछ समय के लिए, तो इन दो बातों का विशेज धियान और उसके जो हार्ट, उसकी हेल्थ में बहुत फायदेमन है, इसी लिस्ट में तीसरे नंबर पर मेरे पास आता है, मिल्क, मेरे से बहुत से मेरे से पास कुष्टन्स आते हैं, कि आप मिल्क के लिए मना करते हैं, मैं मिल्क के लिए मना नहीं करता हूँ, मैं मिल्क के होल मिल्क देना है, मतलब गाय का दूद आप दे सकते हैं जब बच्चा आपका एक साल का हो गया है लेकिन उस दूद में से फैट नहीं निकला होना चीए यह होल मिल्क होना चीए तो यह बहुत इंपॉर्टन्ट है, एक साल बाद स्टार्ट करेंगे गाय का दूद और उसमे एक साल से पहले नहीं देना है यह याद रखेगा तो यह है food number 3 और आप यह दूद के बारे में जानना चाहते हैं कि बच्चे को कितना दूद पिलाना चाहिए तो इससे related मेरा complete video है आप i button को click करें और वो video जरूर देख लीजिए तो मैंने तीन food आपके साथ शेयर कर लिया चोथे नंबर पे इस list में मेरे पास आता है यह एक फल यह है अवोगाडो देखें मैं आपको एक चीज़ पस्ट बता दूँ मैंने यह fruit नहीं खाया ना मैं इसे कोई frequently अब खाता हूँ अभी बच्चमन में तो खाया नहीं अफोर्डेबिलिटी की प्रॉबलम में थोड़ा महिंगा फल आईए आपको अफोर्डेबल है आप कर सकते हैं तो इसे बच्चे की डाइट में रखिए इसकी क्रीमी कंसिस्टेंसी है बच्चे एकसेप्ट जल्दी करते हैं आप 6 मेने के बाद इसको बच्चे की डाइट में यूज कर सकते हैं वजन बढ़ाने में भी फायदे मन्द है प्लस एकसेप्टेबिलिटी अच्छी रहेगी बच्चे की तो आप कोई लगता है कि अफोर्डिबिलिटी वाली प्रॉबलम नहीं है आप कर सकते हैं इसको यूज में अदर्वाइज बाकी जो चीजे मैं आपके साथ शेर कर रहा हूँ उनको आप जरूर लीजिए नमबर फाइव बनाना देखिए हर फल की अपनी एक मिशेस्ता है हर फल का अपना एक गून है इसका क्या गून है इसमें फैट कंटेंट और जो फ्रूटस हैं उनसे ज़ादा है अगर एपल की बात करूं नसे ज़्यादा फैट कंटेंट बनाना के अंदर है तो आप बच्चे को देंगे तो उसके weight gain में फाइदा होगा fat content अच्छा, दूसरा आपको इसको prepare करने में बहुत समय नहीं लगेगा इसको आपने छीला है, इसको mash किया और बच्चे को खिलाना चालो कर दिया तो first food, as a first food 6 मेने पर जब हम complimentary feeding start कर रहे हैं बच्चे की, ये बहुत बहुत अच्छा first food आई है तो आप देते हैं कि ने देते हैं मुझे comments में ज़रूर बताईगा, ये ज़रूर बताईगा कि आपने first food क्या दिया बच्चे को जिन्होंने भी start करने जा रहे हैं किस से कर रहे हैं, या जिन्होंने दिया है मुझे ज़रूर बताईगा कि first food आप ने क्या दिया उसे, तो ये इसमें fat content अच्छा है, प्लस इसमें fibers भी बहुत अच्छे हैं, तो इसके अपने बहुत multiple benefits हैं मेरा इस पर भी एक complete video आप देख सकते हैं i button को click करके तो ये 5 food item थे, लेकिन अब मैं एक और extra आपको बता रहा हूँ, जो मेरा favorite है, मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है और ये है आपके पास में दही देखे, अभी मैंने आप से कहा कि जो दूद है इसे आप whole milk देंगे एक साल से पहले लेकिन इसी दूद से बना हूँ दही, ये आप पहले दे सकते हैं एक साल से पहले, मतलब 6 मेने के बाद में तो this is the difference, दूद हमें कब देना है एक साल के बाद में, लेकिन इसी whole milk दूद का बना हूँ जैसे cow milk दही है वो हम 6 मेने बाद दे सकते हैं बहुत गुंकारी है, इंटस्टाइनल फ्रेंडली है बच्चे की आतों के लिए बहुत अच्छा रहेगा बच्चे का वजन बढ़ाने में बहुत अच्छा रहेगा प्रोटीन का बहुत अच्छा सोर्स है और सब से इंपोर्टेंट मेरी पसंद का है आप इसे अपने बच्चे की डाइट में यूज नहीं करते हैं तो तुरंत स्टार्ट कीजिए यदि आपका बच्चा च्छे मैने से उपर का है तो दोस्तों ये पांच च्छे फूड मैंने आपके साथ शेयर करें जो कि बच्चे के वेट गेन में उसकी अच्छे ग्रोथ के अंदर उसके अच्छे डौलपमेंट में मददगार साबित होंगे उमीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा पसंद आया तो इसे लाइक करें शेयर करें डिफरेंट ग्रुप्स में शेयर करें एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर जरूर कर लीजी है